नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
तीसरी लहर की चेतावनी, अक्टूबर में उच्चतम स्तर पर होगा संक्रमण। देश में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर चेतावनी जारी की गई है। बता दें, गृह मंत्रालय के national institute for disaster management की ओर से अक्टूबर में कोरोना के पीक पर होने को लेकर चेतावनी जारी की गई है। गृह मंत्रालय के तहत आने वाले राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान ने प्रधानमंत्री कार्यालय को अपनी हालिया रिपोर्ट में अक्टूबर में कोरोना की तीसरी लहर के उच्चतम स्तर को लेकर चेतावनी दी है। बता दें, प्रधानमंत्री कार्यालय को भेजी गई इस रिपोर्ट में अक्टूबर में कोरोना के फिर से उच्चतम स्तर पर होने की आशंका जाहिर की गई है और इसको लेकर केंद्र को चेताया भी गया है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले चार दिनों से राज्य में मानसून की स्थिति कमजोर बनी हुई है। इसके 28 अगस्त तक कमजोर रहने की संभावना है। इसके बाद मौसम में बदलाव की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि लगातार बदल रहे सिनोप्टिक फीचर के कारण राज्य में मानसून की स्थिति में बदलाव हुआ है। बता दें, दक्षिण पूर्व मानसून के टर्फ पूरी तरह से हवा की दिशा से प्रभावित होते हैं। ऐसे में 28 अगस्त के बाद इसमें बदलाव की संभावना है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं की विशेष परीक्षा को सरकार ने दी मंजूरी। झारखंड सरकार ने दसवीं बारहवीं की विशेष परीक्षा आयोजन करने को लेकर झारखंड एकेडमिक काउंसिल को आगे की कार्रवाई करने के लिए कहा है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा सोमवार को जैक को जारी पत्र में कहा गया है कि आपदा प्रबंधन विभाग ने 31 जुलाई को ही ऑफलाइन परीक्षा के आयोजन की स्वीकृति दे दी है। इसलिए जैक दसवीं एवं बारहवीं की विशेष परीक्षा तथा मदरसा की आलिम व फाजिल की परीक्षा का आयोजन किया जा सकता है। jpsc परीक्षा 12 को होगी या 19 सितंबर को, बैठक आज। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा ली जाने वाली सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं सिविल सेवा परीक्षा की संभावित तिथि आगामी 12 सितंबर को तय है। बता दें, बीते दिनों आयोग ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर परीक्षा केंद्र की सूची मांगी थी। पत्र में इस बात का जिक्र किया गया था कि यदि आयोग द्वारा 12 सितंबर को परीक्षा किसी कारणवश नहीं ली जाती है तो परीक्षा 19 सितंबर को भी ली जा सकती है। ऐसे में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी उन्नीस सितंबर के लिए भी परीक्षा केंद्र की सूची आयोग को उपलब्ध कराए। बता दें, परीक्षा आयोजन करने को लेकर आयोग ने मंगलवार आज 24 अगस्त को बैठक बुलाई है। बैठक में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। रांची के ज्ञान राज कौन बनेगा करोड़पति में जीते तीन लाख बीस हजार। रांची के नगड़ी में एक स्कूल में बच्चों को पढ़ाने वाले ज्ञान राज ने इस शो में तीन लाख बीस हजार रुपये जीते हैं। हालांकि वे ग्यारहवें सवाल का सही जवाब देकर छः लाख चालीस हजार रुपये जीत चुके थे, लेकिन बारहवें सवाल का गलत जवाब देने के कारण वे नीचे गिर गए और तीन लाख बीस हजार रुपये ही जीत सके।
विधानसभा के मानसून सत्र में नई नियुक्ति नियमावली का करेंगे विरोध बीजेपी विधायक। गोड्डा के विधायक अमित कुमार मंडल ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर नई नियुक्ति नियमावली में संशोधन की मांग उठाई है। उन्होंने दावा किया है कि नई नियुक्ति नियमावली में भारत के संविधान के अनुच्छेद 16 का उल्लंघन किया गया है। उन्होंने पत्र में जानकारी दी है कि नई नियुक्ति नियमावली में सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों को तृतीय व चतुर्थ श्रेणी की नौकरी के लिए झारखंड से मैट्रिक व इंटर की शिक्षा को अनिवार्य किया गया है। सीएम हेमंत की बहन अंजनी समेत कई नेता गिरफ्तार। उड़ीसा के सुंदरगढ़ में राजगंगापुर व कुतरा ब्लॉक में जिंदल व ओसीएल के जमीन अधिग्रहण का विरोध करने पर झामुमो की प्रदेश अध्यक्ष अंजनी सोरेन समेत कई नेताओं को पुलिस ने सोमवार को राउरकेला में गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, अंजनी सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की बहन है। ये सभी नेता जमीन अधिग्रहण एवं जल जंगल जमीन की सुरक्षा के लिए सुंदरगढ़ आए थे। झारखंड में स्थानीय भाषा के 200 शिक्षक की होगी नियुक्ति, सीएम हेमंत। झारखंड में स्थानीय भाषाओं के 200 शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसकी घोषणा की है। राज्य सरकार ने तृतीय और चतुर्थ वर्ग की सरकारी रिक्तियों में स्थानीय भाषाओं को अनिवार्य किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि मेरा उद्देश्य सिर्फ सरकारी नौकरियों में ही झारखंड की समृद्ध स्थानीय भाषा को प्राथमिकता देना नहीं, बल्कि इससे जुड़े पाठ्यक्रम को भी दिशा देकर सशक्त करना है। बता दें, विभिन्न विश्वविद्यालयों में संथाली, हो, कुरमाली, खोरठा, मुंडारी आदि भाषाओं पर 200 से अधिक पदों पर शीघ्र नियुक्ति होगी। शिक्षक नियुक्ति की मांग को लेकर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का घेराव। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की अनुशंसा के बावजूद ग्यारह अनुसूचित जिलों के हाई स्कूलों में कुछ विषयों में शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हो सकी है। इसके विरोध में अभ्यर्थियों ने सोमवार को झारखंड सरकार के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास का घेराव किया। उनका कहना था कि राज्य के ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में इतिहास एवं नागरिक शास्त्र विषय में चयनित उम्मीदवारों की नियुक्ति नहीं हो सकी है। बता दें, लगभग 2000 अभ्यर्थियों की नियुक्ति होनी है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ सतहत्तर है। भारत में ग्यारह हज़ार तीन सौ उनसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ चौवालीस है। झारखंड में शिक्षक दिवस पर सम्मानित होंगे टीचर्स। झारखंड के शिक्षकों को उनके बेहतर कार्यों के लिए सम्मानित किया जाएगा। बता दें, पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस पर शिक्षक सम्मानित किए जाएंगे। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए सभी जिलों से शिक्षकों के नाम मांगे गए हैं। झारखंड में बनेगा दुनिया का सबसे ऊंचा बौद्ध स्तूप। झारखंड सरकार ने इटखोरी में दुनिया का सबसे ऊंचा बौद्ध स्तूप बनाने की योजना बनाई है। पर्यटन विभाग ने स्तूप और पेयर व्हील निर्माण की डिजाइन तैयार का काम परामर्शी कंपनी आईडेक्स को सौंपा है। आईडेक्स स्तूप निर्माण के साथ इटखोरी को टूरिज्म सर्किट से जोड़ने की भी योजना बना रहा है। बता दें, इटखोरी को टूरिज्म सर्किट से जोड़ने की योजना पर लगभग 400 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे।
इसमें से करीब 200 करोड़ रुपए बौद्ध स्तूप और प्रेयर व्हील के निर्माण पर खर्च होने का अनुमान है। झारखंड में ट्राइबल धर्म कॉलम के लिए अब आदिवासी सभी राज्यपाल, सीएम, सांसद व विधायक को सौंपेंगे मांग पत्र। ट्राइबल धर्म कॉलम के लिए आदिवासी सभी राज्यपाल, सीएम, सांसद व विधायक को सौंपेंगे मांग पत्र। वहीं नई दिल्ली में एक आदिवासी भवन बनाने के लिए केंद्र सरकार को मांग पत्र दिया जाएगा। बता दें, असम के डिब्रूगढ़ में पाँच सितंबर को राज्य स्तरीय बैठक की जाएगी। इसके अलावा महाराष्ट्र में छः सितंबर, भोपाल में उन्नीस सितंबर, कोलकाता में बाईस सितंबर, रांची में चौबीस सितंबर, रायपुर में छब्बीस सितंबर और गुजरात के गांधीनगर में दो अक्टूबर को बैठक की जाएगी। शहरों की यातायात व्यवस्था सुधारने की तैयारी, सभी जिलों का होगा सर्वे। राज्य के सभी शहरों में यातायात व्यवस्था सुधारने के लिए सर्वे किया जा रहा है। पथ निर्माण विभाग द्वारा रांची, जमशेदपुर, बोकारो, देवघर और धनबाद समेत सभी जिला मुख्यालयों में यातायात की स्थिति व सड़कों पर रिपोर्ट तैयार कराई जा रही है। इसके लिए अभियंताओं की टीम लगाई गई है। बता दें, पथ निर्माण सचिव सुनील कुमार कहते हैं कि इंजीनियरों की टीम को शहरों में यातायात और उसके लिए आधारभूत संरचना से संबंधित रिपोर्ट तैयार करने के निर्देश दिए गए हैं। झारखंड में खाद की कालाबाजारी। झारखंड के पलामू जिले के हुसैनाबाद अनुमंडल क्षेत्र के किसान खाद की किल्लत से जूझ रहे हैं। बता दें, उन्होंने कहा कि खाद की कालाबाजारी के कारण उन्हें ऊंची कीमत पर खाद खरीदनी पड़ रही है। विधायक कमलेश सिंह से भी किसानों ने इस बाबत आग्रह किया था, इसके बाद भी उन्हें राहत नहीं मिली है। इससे किसानों ने आक्रोश है। भाजपा नेता कर्ण संजय सिंह ने कहा कि खाद की कालाबाजारी नहीं रुकी तो वे मोहम्मदगंज और हैदरनगर प्रखंड कार्यालय के समक्ष धरना देंगे। सोनिया गांधी ने झारखंड कांग्रेस के प्रति जताया आभार। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष सोनिया गांधी ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सह राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव को पत्र लिखकर 20 अगस्त को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती के मौके पर रांची में राजीव गांधी वरिष्ठ नागरिक पार्क के उद्घाटन करने के लिए आभार जताया है। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव को लिखे पत्र में भारत रत्न पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के स्मृति में उनके नाम पर रांची में वरिष्ठ नागरिक पार्क के उद्घाटन के प्रति विशेष रूप से आभार व्यक्त करते हुए पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं का शुक्रिया अदा किया है। रांची डीसी ने फाइलेरिया रोकथाम अभियान का किया उद्घाटन। रांची जिला में सोमवार को सदर अस्पताल से मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम की शुरुआत उपायुक्त छवि रंजन ने की। उन्होंने खुद फाइलेरिया रोकथाम की दवा खाते हुए इस अभियान की शुरुआत की। उन्होंने बताया कि इस अभियान में हर लोगों को जोड़ा जाएगा। उन्होंने लोगों से अपील भी की है कि फाइलेरिया रोकथाम के लिए दी जाने वाली दवा का वह सेवन करें। इस दवा को अगर पाँच साल तक लिया जाए तो फाइलेरिया जैसे बीमारी से मुक्त मिल सकती है।
पंद्रह दिनों के अंदर मां छिन्नमस्तिका दरबार खोलने की मांग। रामगढ़ के भाजपा नेता राजीव जायसवाल ने रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर पहुंच स्थानीय दुकानदार, पंडा समाज के लोगों से मुलाकात की। मंदिर से जुड़े सभी लोगों ने एक एक करके भाजपा नेता के समक्ष अपनी स्थिति को रखा। साथ ही वर्तमान झारखंड सरकार के खिलाफ भारी आक्रोश व्यक्त किया। मालूम हो कि झारखंड में अप्रैल माह से सरकार के द्वारा स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह लागू किया गया था। पश्चिमी सिंहभूम में स्मार्टफोन का वितरण। झारखंड के सरकारी स्कूली बच्चों समेत अन्य जरूरतमंद बच्चे अब स्मार्टफोन से ऑनलाइन क्लास कर सकेंगे। बता दें, झारखंड पुलिस के पुलिस उपकरण बैंक के माध्यम से चक्रधरपुर में 45 मेधावी और जरूरतमंद स्टूडेंट के बीच स्मार्टफोन का वितरण किया गया। बता दें, झारखंड डीजीपी की अनोखी सोच को अमली जामा पहनाते हुए चक्रधरपुर थाना पुलिस सामुदायिक पुलिसिंग कार्यक्रम के तहत चाईबासा जिला पुलिस उपकरण बैंक के माध्यम से मेधावी और जरूरतमंद विद्यार्थियों के बीच स्मार्टफोन मोबाइल का वितरण किया है। झारखंड के गुमला जिला अंतर्गत बसिया प्रखंड में फुटबॉल मैच के दौरान हुए विवाद के बाद दो गांव के लोग आपस में भिड़ गए। बता दें, मारपीट में एक दर्जन से अधिक लोग घायल हुए हैं। इसमें पतुरा गांव के विनय साहू और किंदिरकेला गांव के शेख बेलाल को गंभीर चोट लगी है। दोनों को रिम्स रेफर कर दिया गया है, जबकि पतुरा गांव की कर्मी देवी को भी गंभीर चोट लगी है। इसे बसिया अस्पताल में भर्ती किया गया है। बता दें, एक ही गांव के करीब 200 लोगों ने पतुरा गांव को घेर लिया था। कोरोना प्रभावित आश्रितों को हर हाल में पहुंचाए लाभ। डीडीसी रांची। डीडीसी ने प्रखंड विकास पदाधिकारियों को स्वास्थ्य केंद्र में उपलब्ध कराए गए उपकरण एवं अन्य व्यवस्था की जांच करने का निर्देश दिया। इसके अलावा उन्होंने कोरोना से प्रभावित आश्रितों को हर हाल में सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि जो परिवार, बच्चे या महिला कोरोना से प्रभावित हुए हैं, उन्हें हर हाल में सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाए। ओबीसी आरक्षण मंच ने आरपीएन सिन्हा को सौंपा मांग पत्र। झारखंड ओबीसी आरक्षण मंच के अध्यक्ष कैलाश यादव ने दिल्ली में सोमवार को झारखंड कांग्रेस प्रभारी आरपीएन सिंह से मुलाकात की और मांग पत्र सौंपा। कैलाश यादव ने राज्य में ओबीसी को चौदह से सत्ताईस, अनुसूचित जाति को दस से पंद्रह तथा निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण लागू करने की मांग से उन्हें अवगत कराया। धन्यवाद।